अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज का lecture chapter 6 merchandising activities से रिलेटेड है और इसमें हमने देखना है Periodic Inventory System से रिलेटेड दो एक्सरसाइजेस हम करेंगे 6.8 और 6.13। ये दोनों Periodic Inventory System से रिलेटेड है। इसमें हमने देखना ये है कि cost of goods sold कैसे कैलकुलेट करते हैं या inventory ओपनिंग या क्लोजिंग कैसे कैलकुलेट करते हैं या कोई भी मिसिंग फिगर्स हो लाइक sales की अमाउंट है, ग्रॉस प्रॉफिट की अमाउंट है, ये हम कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो इस लेक्चर में हम ये कवर करेंगे। इसके अलावा हम आम, कुछ जर्नल एंट्रीज पास करना सीखेंगे जो कि Periodic Inventory System से रिलेटेड है। सो, ये आपके पास एक्सरसाइज मौजूद है 6.8। ये हम प्रीवियस लेक्चर, लेक्चर नंबर 2 में डिस्कस कर चुके हैं डिटेल में। अब आप यहाँ पे चेक करें, आपके पास ये ए बी सी डी ई ये पांच डिफरेंट इंडिपेंडेंट केसेस हैं, यानी इनका आपस में कोई ताल्लुक नहीं है, इंडिपेंडेंट है। लेकिन अगर आप हॉरिजॉन्टली चेक करें तो आपके पास नेट sales है, बिगनिंग inventory है, purchases है, एंडिंग inventory है, cost of goods sold, GP, expenses, net income या नेट लॉस है। और इन सब में से कुछ चीज़ें गिवन है और कुछ चीज़ें आपको नहीं पता है जिसके आगे क्वेश्चन मार्क है, तो आपने वो फाइंड आउट करना है जो चीज़ें गिवन नहीं है। और एसोसिएशन इनकी आपस में हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं लास्ट लेक्चर में, लेक्चर नंबर 2 में हम डिस्कस कर चुके हैं कि इसको हम कैसे फाइंड आउट करते हैं। सो, ये सवाल आपके सामने मौजूद है। अब हम एक एक करके इस केस को सॉल्व करेंगे। सवाल में ये हॉरिजॉन्टली एक केस दिया हुआ है, हमने अपनी आसानी के लिए इसको वर्टिकल लिख लिया है ताकि सॉल्व करना आसान हो। तो अब देखिए यहाँ पे हम एसोसिएशन डिस्कस कर चुके हैं। sales में से सीजीएस माइनस करें तो ग्रॉस प्रॉफिट आ जाता है। अब अगर आप sales में से सीजीएस माइनस करें ग्रॉस प्रॉफिट आ जाता है। इसका मतलब है ग्रॉस प्रॉफिट में अगर हमें ग्रॉस प्रॉफिट दिया हुआ है और sales दिया हुआ है तो sales में से हम जीपी माइनस करेंगे तो हमें सीजीएस पता चल जाएगा। यानी CGS is basically the sum, sales is basically the sum of CGS and gross profit. So अगर हम इसको फाइंड आउट करना चाहें तो sales हमारे पास है टू लाख फोर्टी थाउजेंड और टू लाख फोर्टी थाउजेंड में से यानी कि sales में से हम ग्रॉस प्रॉफिट माइनस करें जो कि हमारे पास कितना है 95,200, तो हम तो हमें क्या पता चल जाएगी, हमें सीजीएस पता चल जाएगी जो कि हमारी आ रही है 1,44,800। और ये हमने कैसे माइनस किया, कैसे मालूम किया, sales में से हमने ग्रॉस प्रॉफिट माइनस कर दिया तो हमें ये अमाउंट पता चल गई। इसी तरह अब आप नेट इनकम देखें मिसिंग है, तो नेट इनकम में हमें क्या होगा, हम ग्रॉस प्रॉफिट में से एक्सपेंसेस अगर माइनस कर दें, ये लिखा हुआ है, तो हमें नेट इनकम पता चल जाती है। यानी कि हम 95,200 में से माइनस कर दें 72,000, तो फिर हमें क्या पता चल जाएगा, हमें पता चल जाएगा नेट इनकम जो कि हमने अभी फाइंड आउट किया, और वो कितना आ रहा है, वो आ रहा है आपके पास माइनस करने के बाद 23,200। बिल्कुल इसी तरह अगर हम यहाँ पे देखें तो हमारे पास अवेलेबल फॉर परचेज कैसे आता है, इन दोनों को अगर हम ऐड कर लें यानी कि अवेलेबल फॉर सेल, तो ये आ जाएगा आपके पास। और फिर एंडिंग inventory हम माइनस करते हैं तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ जाता है। वैसे तो हमने कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड यहाँ पे भी निकाला हुआ है, लेकिन अगर हमने रीचेक करना हो तो हम इसको यूं चेक कर लेते हैं माइनस करके, तो हमें पता चल जाएगा कि अमाउंट हमने ठीक कैलकुलेट की है या नहीं। तो आप बिल्कुल देख लीजिए कि यहाँ पे जो हमने cost of goods sold calculate किया है और इनकम स्टेटमेंट के फॉर्मेट से cost of goods sold calculate किया है, ये दोनों ऑलमोस्ट सेम हैं। इसी तरह जब आप इंडिपेंडेंट केस बी में आते हैं तो केस बी में हमें पता है कि sales है और sales में से अगर आप लेस कर दें कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड तो आपके पास जीपी आ जाता है। तो हम चेक करते हैं कि sales है और sales में से अगर हमने cost of goods sold less किया है तो हमारे पास जीपी कितना आ रहा है, 2,16,000 हमारे पास जीपी आ रहा है। और एक्सपेंसेस भी हमें नहीं पता है लेकिन हमें नेट इनकम पता है, तो ग्रॉस प्रॉफिट में से एक्सपेंसेस माइनस करते हैं तो नेट इनकम आ जाता है। इसका मतलब है gross profit is the sum of expenses as well as net income. तो अगर हम ग्रॉस प्रॉफिट में से एक नेट इनकम माइनस कर दें, यानी कि 2,16,000 में से अगर हम नेट इनकम जो कि 20,000 है वो माइनस कर दें तो हमें क्या पता चल जाता है, हमें पता चल जाता है कि हमारे टोटल एक्सपेंसेस कितने हैं जो कि 1,96,000 हैं। सिमिलरली अगर आप नेक्स्ट देखें तो अगर हम बिगिनिंग inventory और purchases को ऐड कर लें तो हमारे पास cost of goods available for sale आ जाती है। एंडिंग inventory नहीं दी हुई है लेकिन कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड दी हुई है, तो cost of goods available for sale में से हम एंडिंग माइनस करते हैं तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ जाता है। इसका मतलब ये है कि अगर हम रिवर्स कैलकुलेशन करें तो 344 में से अगर हम माइनस कर दें हमारी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड जो कि 2,64,000 आ रही है, तो हमें क्या पता चल जाएगा, हमें पता चल जाएगा हमारी एंडिंग inventory. तो आ, आपने अगर रीचेक भी करना हो तो आप cost of goods available for sale में से एंडिंग माइनस करें तो यकीनन हमारे पास ये अमाउंट आ रही है। इसके अलावा अब हम फिर केस नंबर सी डिस्कस करते हैं। केस नंबर सी है, हम हमें दिया हुआ है सेल्स में से सीजीएस माइनस करें तो नेट gross profit आ जाता है और ग्रॉस प्रॉफिट में से अगर हम एक्सपेंसेस माइनस करें तो नेट इनकम आ जाती है। नेट इनकम नहीं दी हुई है तो हम यहाँ से माइनस कर लेते हैं, हमें पता चल जाएगा कि नेट इनकम कितनी आ रही है। नेट इनकम हमारी आ रही है फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड। इसके अलावा आपको बिगिनिंग inventory दी हुई और purchases नहीं दिए हुए हैं। इसी तरह अवेलेबल फॉर सेल नहीं है, लेकिन एंडिंग inventory और कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड दी हुई है। Cost of goods available for sale में से एंडिंग माइनस करते हैं तो हमारे पास कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ जाता है। इसका मतलब ये है कि cost of goods available for sale is the sum of two things, यानी कि एंडिंग inventory जो कि one lakh sixty six thousand five hundred है, और अगर हम इसमें एड बैक कर लें कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड जो कि four lakh forty one thousand है, तो हमें cost of goods available for sale आ जाएगा। और purchases मान, मा, मालूम करने के लिए अगर हम रिवर्स चलते हैं, यानी कि अगर हमने purchases मालूम करना है तो cost of goods available for sale जो कि हमारा आ रहा है six lakh seven thousand five hundred, इसमें से अगर हम माइनस कर देते हैं टू जीरो सेवन, यानी कि आपकी जो बिगनिंग inventory है तो आपके पास purchases आ जाती हैं जो कि फोर लाख फाइव हंड्रेड आ रहा है। और अगर आपने रीचेक करना है तो बिगिनिंग inventory और purchases को ऐड करके देख लें, आपके पास अवेलेबल फॉर सेल वाली अमाउंट आनी चाहिए जो कि उसके बाद उसमें से अगर आप एंडिंग माइनस करेंगे तो ये आपको कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आनी चाहिए जो कि आपके पास गिवन है। बिल्कुल इसी तरह अब हम देखेंगे कि हमारे पास यहाँ पे केस नंबर डी है। केस नंबर डी में आपको देखें सेल्स दिया हुआ और सीजीएस नहीं दिया हुआ, लेकिन ग्रॉस प्रॉफिट दिया हुआ है। तो सेल्स में से अगर हम सीजीएस माइनस करते हैं तो जीपी आ जाता है। तो अगर हमने सीजीएस मालूम करना हो तो हम सेल्स में से सिंपली माइनस कर देंगे जीपी जो कि two three four triple zero आ रहा है, तो हमें कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड पता चल जाएगा। ये जो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है ये हम यहाँ पे भी लिख सकते हैं जो कि five lakh seventy six thousand है। ये हमने इनकम स्टेटमेंट से कॉपी किया है। इसके अलावा अगर आप आपके पास नेट इनकम भी मिसिंग है तो अगर आप ग्रॉस प्रॉफिट में से नेट इनकम माइनस कर देते हैं तो आपके पास प्रॉफिट या लॉस आ जाएगा। और अगर हम माइनस करके देखते हैं तो हमारे पास क्या आ रहा है, हमारे पास अमाउंट जो है वो ब्रैकेट में आ रही है, और अमाउंट ब्रैकेट में आने का मतलब है कि हमारे पास ये नेट इनकम के बजाय क्या आ रहा है, नेट लॉस आ रहा है। यानी कि जो अमाउंट हमारी ब्रैकेट में आ जाती है, माइनस में आ जाती है नेट इनकम वाले बॉक्स में, तो इसका मतलब है वो नेट लॉस रिप्रेजेंट कर रहा है। इसी तरह अगर आप यहाँ पे देखें इसको फर्दर, तो हमें जो है एंडिंग inventory गिवन है, cost of goods sold हमने इनकम स्टेटमेंट से कॉपी कर लिया है। तो cost of goods available for sale कैसे आएगा, हम इन दोनों को ऐड कर देते हैं। तो कैसे वन लाख थर्टी फाइव थाउजेंड हमारी एंडिंग inventory है और अगर हम इसमें अपनी cost of goods sold add कर दें जो फाइव लाख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड है, हमने इसको ऐड कर दिया है, तो हमारे पास क्या आ गया, हमारे पास cost of goods available for sale आ गया। और अल्टीमेटली अगर हमने बिगिनिंग inventory मालूम करनी है तो cost of goods available for sale में से हम माइनस कर देंगे purchases जो कि फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड है, तो हमारे पास फिफ्टी थाउजेंड, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास आ जाएगा ओपनिंग inventory, क्योंकि ओपनिंग inventory में हम ये प्लस करते हैं तो हमारे पास cost of goods available for sale आ जाता है। और अगर आपने रीचेक करना है तो इन दोनों को ऐड कर लें, सेवन लाख इलेवन थाउजेंड आना चाहिए। अगर आ जाता है तो आपका, आपने इसको सही कैलकुलेट किया है। इसी तरह हमारे पास लास्ट केस है, केस ई, और उसमें आप देखिए आपको ग्रॉस प्रॉफिट दिया हुआ है और सेल्स गिवन नहीं है। तो सेल्स में से हम cost of goods sold minus करते हैं तो जीपी आ जाता है। इसका मतलब है sale is the sum of CGS and GP. तो सेल्स मालूम करने के लिए हम सीजीएस जो जो कि हमारे पास थ्री लाख नाइन्टी सिक्स थाउजेंड है, इसमें हम ऐड कर देंगे जीपी जो कि one lakh thirty five thousand है, तो हमारे पास क्या चीज़ आ जाएगी, सेल्स की अमाउंट आ जाएगी। एक्सपेंसेस हमें नहीं पता है, हम ग्रॉस प्रॉफिट में से एक्सपेंसेस माइनस करते हैं तो नेट इनकम आ जाती है। अब अगर हमने एक्सपेंसेस फाइंड आउट करना है तो हमारे पास ग्रॉस प्रॉफिट कितना है, वन थर्टी फाइव है, और क्योंकि आंसर हमारा जो है वो नेगेटिव आ रहा है। सो uh, क्लास अब यहाँ पे आप चेक कीजिए कि हमें जो है वो एक्सपेंसेस गिवन नहीं है। आमतौर पे हम ग्रॉस प्रॉफिट में से एक्सपेंसेस माइनस करते हैं तो नेट इनकम आ जाती है, लेकिन यहाँ पे नेट लॉस आ रहा है। इसका मतलब ये है कि हम ग्रॉस प्रॉफिट में से आ, हम इसमें एक्सपेंसेस हम ग्रॉस प्रॉफिट में से माइनस करते थे, यहाँ पे हम क्या करेंगे, क्योंकि लॉस आ रहा है तो हम एड बैक कर देंगे, यानी हमारे एक्सपेंसेस ज्यादा हैं हमारे ग्रॉस प्रॉफिट में से, तभी तो हमें लॉस आ रहा है, इस वजह से हमें यहाँ पे लॉस शो हो रहा है। अब अगर हम यहाँ पे cost of goods available for sale calculate करें उस तो वो कैसे करते हैं, उसमें से हम एंडिंग inventory माइनस करते हैं तो सीजीएस आ जाता है। तो यहाँ पे हम इन दोनों को सम कर लेंगे, यानी कि हमारे पास जो एंडिंग inventory है वन लाख फिफ्टी थ्री थाउजेंड है और इसमें हम ऐड कर लेंगे थ्री लाख नाइन्टी सिक्स थाउजेंड, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा cost of goods available for sale. और अगर हमने purchases निकालना है तो cost of goods available for sale में से हम ओपनिंग inventory माइनस कर देंगे जो कि five lakh forty nine thousand अभी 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 हमने कैलकुलेट किया है। इसमें से हम ओपनिंग inventory या बिगिनिंग inventory माइनस कर देंगे तो ये हमारे पास आंसर आ गया। इसको हम क्या कहेंगे? इसको हम कहेंगे कि हमने नेट purchases माइन मालूम की। सो so, इसमें हमने मिसिंग फिगर्स फाइंड आउट की। मिसिंग फिगर्स फाइंड आउट कैसे की? कि हमें एक एसोसिएशन पता है कि sales में से सी जी एस माइनस करते हैं तो जीपी आ जाता है and so on and so forth. So जो अमाउंट मिसिंग होगी, अगर हम from upward to downward amount मालूम नहीं कर सकते तो फिर हम रिवर्स कैलकुलेशन करते हैं, यानी कि जो अमाउंट हमें नहीं पता हो वो हम डाउनवर्ड टू अपवर्ड चल के और वो अमाउंट हम कैलकुलेट कर लेते हैं। सो, ये था एक्सरसाइज 6.8। नेक्स्ट एक्सरसाइज हमारी जो है वो है 6.13 या 6.13, ये हम देखेंगे और इसमें हम चेक करते हैं क्या क्या चीज़ें हमारे पास मौजूद हैं, क्या मौजूद नहीं है और क्या रिक्वायरमेंट है। तो हम इसको रीड करते हैं। सबसे पहले है Mountain Mabel is, Mabel's is a small general store located um, just outside of Yellowstone National Park. Uh, the store uses periodic inventory system use करते हैं हम। January 1st, Mabel and her husband close the store and take the complete physical stock. और physical stock की अगर हम बात करें तो जनवरी 1st prior to the year, ये जनवरी फर्स्ट का मतलब ये है कि ये आपका ओपनिंग स्टॉक है, ओपनिंग inventory दी हुई है and the inventory balance on December thirty first was, और ये आपकी कौन सी inventory दी हुई है, four lakh four thousand five hundred and sixty, यानी कि दिसंबर थर्टी फर्स्ट की ये क्लोजिंग inventory दी हुई है। इसके अलावा आपको sales की अमाउंट दी हुई है और आपको purchases भी दिए हुए हैं। और आपकी जो रिक्वायरमेंट नंबर वन है वो पूछा हुआ है cost of goods sold prior to the prior year, cost of goods sold for the prior year. तो आपको आपसे cost of goods sold पूछी हुई है और cost of goods sold हम पहले भी कई बार कैलकुलेट कर चुके हैं। So cost of goods sold का जो हमारा तरीका है वो ये सामने मौजूद है फाइंड आउट करने के लिए। सो हम cost of goods sold उसी तरह से फाइंड आउट करेंगे। कैसे हम फाइंड आउट करेंगे कि हमारे पास ओपनिंग inventory है जो कि six lakh six thousand two hundred and forty दिया हुआ है, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड and forty और इसमें हम क्या ऐड कर देंगे, purchases. और purchases हमें कहाँ दी हुई हैं, Uh, purchases December sales were this and purchases were this. So purchases हमें दी हुई हैं seven thousand seventy four thousand four hundred. So इन दोनों को हम ऐड कर देंगे तो cost of goods available for sale आ जाएगा, ये हमने ऐड कर दिया और माइनस कर देंगे क्लोजिंग inventory, और क्लोजिंग inventory हमें ये दी हुई है four thousand five hundred and sixty जो कि दिसंबर थर्टी फर्स्ट की है, तो four thousand five hundred and sixty हमने माइनस कर दी है अवेलेबल फॉर सेल में से। तो हमें क्या पता चल गया, हमें पता चल गया कि cost of goods sold कितना आ रहा है जो कि seventy six thousand and eighty आ रहा है। नेक्स्ट uh, रिक्वायरमेंट जो इसमें पूछी हुई है, explain why a small business such as this might use the periodic inventory system. छोटा बिजनेस हो, स्मॉल बिजनेस हो, तो वो periodic inventory system क्यों यूज करता है। सबसे पहली बात तो ये है कि periodic inventory system को मेंटेन करने के लिए बहुत ज्यादा कॉस्ट की जरूरत नहीं होती, तो आप यूं कह लें कि ये लेस कॉस्टली होता है। लेस कॉस्टली किस तरह से लेस कॉस्टली होता है, क्योंकि इसका कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करें आप तो फिर इसका आ, उस हिसाब से ये स्मॉल बिजनेस को सूट करता है। इसके अलावा इसमें कोई एक्सटर्नल रिपोर्टिंग नहीं होती, इसलिए ये एट एनी टाइम इसकी रिक्वायरमेंट नहीं होती कि आप अप टू डेट अकाउंट्स रखें, तो इसमें कोई अप टू डेट अकाउंट्स नहीं होते हैं, तो इस वजह से आप इसको यूज करते हैं। स्मॉल बिजनेसेस इसको पसंद करते हैं, इसकी मेंटेनेंस आसान होती है, इसको Recording आसान होती है, ईयर एंड पे बाद में एक दफ़ा ही आप कैलकुलेशन कर लेते हैं, स्टॉक्स बहुत थोड़े होते हैं, inventory बहुत थोड़ी होती है, मेंटेनेंस मुश्किल नहीं होती, अप टू डेट रिक्वायरमेंट नहीं होती है, थेफ्ट के चांसेस भी कम होते हैं क्योंकि छोटा बिजनेस होता है तो इतने चांसेस नहीं होते। Explain some of the disadvantage of periodic system to a larger business such as a Sears store. अच्छा, ये जो सीयर्स स्टोर है ये basically American chain of departmental store है, इसके बहुत ज्यादा मल्टीपल प्रोडक्ट्स होते हैं और देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है लार्जर बिजनेस है, तो लार्जर बिजनेस अगर periodic inventory system use करता है, सबसे uh, पहली बात तो ये कि uh, इसकी अप टू डेट इंफॉर्मेशन नहीं होती है। अगर आ, क्योंकि लार्जर बिजनेस के लिए तो ये बहुत ज़रूरी है, बहुत मल्टीपल इन्वेंट्रीज होती हैं, मल्टीपल अकाउंट्स होते हैं और हर वक्त अप टू डेट होना ज़रूरी होता है, थेफ्ट के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। Cost of the inventory as well as quantity of the merchandise inventory बहुत हाई होती है, तो फिर हम ऐसे में periodic inventory system का रिस्क नहीं ले सकते क्योंकि ये full information up to date information नहीं प्रोवाइड कर सकता, पीरियड एंड पे जाके इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, तो हम उसका वेट नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा इसकी कोई एक्सटर्नल रिक्वायरमेंट स्मॉल बिजनेसेस में तो होती नहीं है, लेकिन लार्ज बिजनेस में हर वक्त की एक्सटर्नल रिपोर्टिंग होती है, हर वक्त की एक्सटर्नल रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट होती है।
फिर आपको पता है अगर आप एग्जाम्पल लें कोई मेट्रो स्टोर का, हाइपर स्टार की एग्जाम्पल लें, उसमें मल्टीपल प्रोडक्ट्स होते हैं। एनी टाइम यानी कि अ, अ, हर मिनट पे आपको पता होना चाहिए कि अब आपका शेल्फ में कौन सा प्रोडक्ट ख़त्म हो गया है, कौन सा आपने ऑर्डर करना है, कौन सा आपका बैक एंड पे मौजूद है। तो आपको ये पता होना चाहिए when to reorder the products और when to and what to reorder. यानी अगर आपको ये बातें नहीं पता होंगी तो फिर आपका लार्ज बिजनेस जो है वो लॉस में जा सकता है। लार्ज बिजनेस के लिए इसी वजह से Periodic Inventory System जो है वो अ, इतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होता, बल्कि इनफैक्ट उसमें लॉस के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। सो दैट्स इट, इस लेक्चर के लिए अ, इतना ही था। नेक्स्ट लेक्चर, लेक्चर नंबर 4 है, जिसमें हम देखेंगे कि purchases को रिकॉर्ड करने के दो मेथड होते हैं, एक कॉस्ट मेथड होता है और एक ग्रॉस इनवॉइस मेथड होता है। तो हम देखेंगे इन दोनों मेथड में क्या डिफरेंस है और डिस्काउंट जब मिलता है कंपनी को तो डिस्काउंट को हम कैसे रिकॉर्ड करते हैं under these two method. So that's it, take care class.